स्वागत करता हूँ आज की इस नए वीडियो में दोस्तो आज हम लोग कवर करने वाले हैं जोगरोफी के इंपोर्टेंट प्रशन उत्तर जो अगामी बोर्ट परिक्षा के लिए काफी महत्पूर्ण है तो दोस्तो वीडियो को शुरू से लेकर आखीर तक देखेगा क्यों सबसे पहले आपको नौर्टिफिकेशन पहुझे और सबसे पहले इसका फाइदा आप ले पाओ तो जलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज की इस क्वश्ण नमबर एक से यहाँ जैसे देख पारेंगे के दोस्तों क्वश्ण नमर एक स्क्रीन में है यहाँ पर क्या कह रहा ह अंसर ये यह नंबर यानि यह ग्यों जो है यह रोपन भसल नहीं है अब बढ़ते हैं अगले प्रशन की और क्वेश्चन नम्र दो तो दो नमब्र क्वेश्चन को देखी और जवाब दिने की कोशिश करें तो यहाँ पर आ चुके question नमर दो क्या कहरा है दोस्तों कहरा है कि किम बले किसके लिए परशिद है तो किम बले किसके लिए परशिद है पेट्रोलियम हीरा कोईला या फिर सोना तो दोस्तों इसका right answer जो जाएगा क्या हो जाएगा कभी नमबर राइट अंसर यानि हीरा के लिए परशिद है ठीक है अब बढ़ते हैं क्वेशन नमबर तीन की और तीन नमबर स्क्रीन में आ चुकी है यहां पर क्या कह रहा है कि मेगा सिटी सब्दा वली का परियोग पहली बार किस विद्वान ने विद्वान द्वारा किया गया था तो दोस्तों इसका राइट अंसर कौन सा हो जाएगा तो तीन नमबर का राइट अंसर ए नमबर हो जाएगा यानि क्या है गौट मैन गौट मैन राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं क्वेशन नमबर चार क्या कह रहा है कि भारत में योजना आयोग का गठ इसका राइट अंसर शी नमबर जाएगा निया असम में इस्तित है अब बढ़ते हैं परशन नमबर चे की ओर तो छे नमबर परशन आचुकी यहां पर क्या कह रहा है कि किसी जील के चार और विक्सित गाउं का प्रारूप होता है तो इस तो कैसा होता है तो इसका राइट आ चुकी है क्या कह रहा है कि निम्न मैंसे कौन एक भूमी उपयोग सनवर्ग नहीं है तो दोस्तों इसका राइट अंसर साथ नमबर का शी नमबर जागा निया मैदानी भूमी जो है यह किस के लिए तो यह जो है सनवर्ग नहीं है भूमी उपयोग के लिए अब बढ़ते है अगले question की ओर यानि question number 8 screen में है 8 number यहाँ पर क्या करा है कि big inch pipeline के दुवारा परिवहित किया जाता है तो क्या परिवहित किया जाता है दोस्तों तो इसका right answer जो हो जाएगा निए 8 number का तो 8 number का C number डी number आइट निए petroleum परवहित किया जाता है अब बढ़ते हैं अगले question की ओर तो यहाँ पर आचुकी है question number 9 तो 9 number question क्या कह रहा है कह रहा है कि 20 सदी में 20 की जनसंख्याद 10 गुनी बढ़ी है तो कितनी गुनी बढ़ी है दोस्तों तो 9 number का right answer जो हो जाएगा यानि ए नमबर हो जाएगा a Deaf Nord तो दोस्तों अगर इसीतर है केल कि यृटी रेना चाहरहे है तो admission कर लीजिए जिसका फी जो आप लोगं को देना провolãy बहुत सार है इस्ट्रविंट जो है कमेंड कर रहे हैं बता रहे थे के जो है क्या लिजएगा लिजेगा तो दोस्तो इसका फी जो है दोसो रखा गया है जो दोस्तो आपको सभी सब्जेक्ट का PDF मिलेगा और एक्साम के बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी अगर आप 80% अगर तैयारी करना चाह रहे हैं तो बस PDF लेकर एडमिशन करके PDF लेकर ला सकते हैं 7903288689 पर जो है इसमें कॉल करिए और सारे PDF मैं जो दूँगा दोस्तो उसको पढ़िए और आप जो है 90% मार्क्स जो है गेम कर सकते हैं अगर आप थोरा सभी मेहनत से परोगे तो ठीक है दोस्तो अब चलते हैं प्रशन नंबर 11 की और तो 11 में प्रशन यहां पर क्या कह रहा है कि उनसेव इराननब्य से उनसेव इसनताणनब्य तक भारत में ड़ेस पंच वर्शिय योजना का कार्यकाल था तो कितना का था दोस्तो कितना नववी का साथवी का आठवी का तो इसका राइट आंसर जो है ग्यारे नमबर का तो शी नमबर राइटेसर ने आठ वी ठीक है दोस्तो आठ वी पंच वर्षी योजना कार्यकाल था ठीक है दोस्तो चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नमबर 12 के और तो 12 नमबर इस्क्रीन में आच चुकी है क्या करा है क्या कि ट्रक फॉर्मिंग में डैस की किरिशी की जाती है तो किस की किरिशी की जाती है तो 12 नमबर का राइट अंसर कौन सा हो जाएगा यानि 12 नमबर का बी नमबर राइट अंसर ने सबजी की यानि किरिशी की जाती है अब दोस्तो बढ़ते हैं अगले परशन की और क्वेश्चन नमबर 13 स्क्रीन में ह जवाब दीजे देखकर क्या कहा रहा है कि संसार के अधिकांश पत्तन है पत्तन कहां पर है दोस्तों यह पर तो इसका राइट अंसर यह तेरे नंबर का जो हो जाएक राइट अंसर तो ए नंबर यह विस्तरित है तो अधिकांश पत्तन कहा है तो विस्तरित यह विस्तारित रूप से है ठीक है दोस्तों चाड़े अब बढ़ते हैं अगले प्रश्ण के और क्वेश्ण नुम्बर ब्राजिल में कॉफी की बागवान को क्या कहा जाता दोस्तों तो पंद्रह नंबर का राइट आंसर जो जाएगा ए नंबर यह फेजेंडा कहा जाता है अब बढ़ते हैं अगले परश्ण के और कोश्ण नंबर 16 नंबर क्या कर रहा है कि एस या कि सबसे बड़ी गंदी बस्त है तो दोस्तों इसका राइट अंसर 16 नंबर का 16 नंबर का राइट अंसर डी नंबर धारावी यह कहां पड़ता है तो मुंबई में पड़ता है दोस्तों धारावी अब बढ़ते हैं अगले परश्ण के और क्वेश्ण नंबर 17 तो 17 नंबर को देख लेते हैं यहां पर क्य चाहां कह रहा है कि कितने देशों में नी मिरा सुच कांक है तो इसका सत्रत्र नंबर कराइट ऑफ कथन सत्य कॉन्छे नंबर जागा आयरी건데 अधर स्वाध् Ind Benny नंबर का राइट अंसर बी नंबर हो जाएगा यानि 10 लाग से कम जन संख्या वाले नगर को भारत में महासागर कहा जाता है तो राइट अंसर बी नंबर हो जाएगा अब बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर अगला यहाँ पर 19 नंबर आ चुकी है क्या कह रहा है कि निमनलीकित मैंसे किस महादीप में जनसंख्या विर्दी सारवदिक है तो किस महादेप में सबसे ज़्यादा जो है जनसंख्या विर्दी तरह है तो इसका राइट अब बढ़ते हैं अगले परश्चन की ओर तो यहां पर आच विकास की आउधरना निमने लिकितमेंसे किस वैक्ति की देन है तो दोस्तो बीस नमबर का राइट आंसर जो जाएगा यानि शी नमबर हो जाएगा यानि डॉक्टर महभूबुल हक राइट अंसर शी नमबर हो ज करन रहे हैं तो दोस्तो ऐडमिशन कर लिजिए ठीक है आपको सभी सब्जेक्ट का जो है सभी का जो है सभी इमपोर्टन सभी कोशन सभी ला सकते हैं तो यहाँ पर नम्बर में लिख दय रहा हूं आप लोगको करना परेगा जिसका जो अधर पी की की जो है रखा गिया है 200 रुपिया और 200 रुपिया आप लोग को देना परेगा बिल्कुल जो है 200 रुपया देकर admission करके जो exam तक आप PDF ले सकते हैं ठीक है दोस्तो तो इतना जो है आप लोग जो जो admission करना चाहरे है तो इस number पे जो है चाहे WhatsApp करिए या फिर call करके जो है आप लोग कर सकते हैं admission करके PDF ले सकते हैं अब बरते हैं question number 21 number एक किस number question यहाँ पर क्या करा है कह रहा है कि निमने लिकित में से कौन रोपन फसल नहीं है तो रोपन फसल यहाँ इनमें से कौन नहीं है तो दोस्तो इसका right answer यानि गयू हो जाएगा यह क्या है गयू जो है रोपन फसल नहीं है अब बढ़ते हैं अगले परशने के ओर तो दोस्तो 22 number question यहाँ पर क्या कह रहा है थोरा सा जूमिन कर लेते हैं ताकि अच्छी तरीके से दिखे कह रहा है कि निमने लिकित में से कौन एक आर्थिक किरिया गरामिन बस्तियों की मुख आर्थिक किरिया है तो दोस्तो इसका right answer कौन सा हो जाएगा तो 22 number का जो right answer होगा तो A number हो जाएगा यहाँ परार्थमीक right answer हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशने के ओर तो यहाँ पर आचुके 23 number question क्या कह रहा है कि निमने लिकित में से किस अब बढ़ते हैं अगले परशने के ओर दोस्तो question number 25 तो 25 number screen में है क्या करा है किस अस्थान पर भारत का पहला परवानु station अस्थापित किया गया तो जोस्तो इसका right answer जोएगा 25 number का तो यानि B number right answer यानि तारा पूर right answer हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशने के ओर तो यहाँ पर आचुके question number 26 number question क्या कराएगे परवत एवंग परवतों एवंग उचे पठारों पर किस परकार की बस्तियां पाई जाती है तो 26 number का right answer कौन सो जाएगा थे शी number right answer यानि सीरी नूमा right answer हो जाएगा अगर आप लोग live class प्रणा चाह रहे हैं चैनल का link description box में दिया हुआ है वहाँ जाकर चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजेगा ठीक है दोस्तों अब यहाँ पर देखे question number 27 भारत के किस राज में बास डिरिप सीचाई परणाली है तो दोस्तों 27 अब बढ़ते हैं अगले परशन के और question number 28 यहाँ पर क्या कह रहा है कि किस महादेश में सबसे अधिक जन संक्या में अंतर रास्ट्रिय परियाटक आते हैं तो दोस्तों 28 नमबर यह नमबर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशन के और दोस्तों question number आ चुकी है क्या कह रहा है कह रहा है कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सरक है तो दोस्तों इसका राइट अंसर कौन सा हो जाएगा तो 29 नमबर का राइट आंसर जो जो जोड़ती है ठीक है दोस्तों चले अब बढ़ते हैं अगले पर आप लोग भी जवाब दे सकते हैं तो इसका राइट अंसर तीस नमबर का कौन सा हो जाएगा तो यह नमबर राइट अंसर के लिए ठीक है राइट अंसर यह हो जाएगा अब बढ़ते हैं question number 31 तो 31 नमबर question में क्या कह रहा है दोस्तों यह कह रहा है कि मेगा नगर की जनसंक्या कितनी होती है तो मेगा नगर की जनसंक्या कितनी होती है दोस्तों अगर आप सभी को पता है तो आप लोग भी जवाब दे सकते हैं तो इसका राइट अंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा 31 नमर का तो B नमबर राइट अंसर यानि 50 लाक से अधीक अब बढ़ते हैं अगले परशन की और तो यहाँ पर आ चुकी है Q32 क्या कहरा है कि फरीदाबाद किस राज में किस राज का शहर है तो किस राज का एक शहर है तो दूस्तों ग्यों की खेती के लिए आदर शितापमान कितना होना चाहिए तो इसका राइट अंसर कौन सा हो जाएगा B नमबर यानि 10 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस राइट अंसर B नमबर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशन की और किस नदी पर इस्थित है तो दूस्तों 34 नमबर का राइट आंसर जो जाएगा ए नमबर यानि नर्मदा नदी के किनारे अब बढ़ते हैं क्वेशन नमबर 35 की और तो 35 नमबर को देख लिजिए और आंसर आम लोग नीचे में देखेंगे यहाँ पर क्या करा कि बाबा बुदन पहारी है तो बाबा बुदन पहारी कहां पर है तो दूस्तों किस राज्य में है तो इसका राइट आंसर जो जाएगा यानि A number right answer नहीं करनाटक में है करनाटक right answer हो जाएगा तो दोस्तो आज हम लोग 35 question को cover किए ठीक है दोस्तो तो इसमें तो बहुत सारे question है लेकिन हम लोग 35 question को cover करेंगे तो आप लोग जो है अगर चाहते हैं कि अगला part आ जाए बहुत जल्दी तो आप लोग comment करके जरूर बताएंगे और दोस्तो अगर आप लोग जो अभी तक admission नहीं किये है तो admission कर लीजिए उसमें आपको बहुत अच्छी जो है आपको board की तयारी कराई जाती है 7903288689 पर जो है आप लोग call करिए या फिर आप लोग जो है फोन कर सकते हैं या फिर आप लोग WhatsApp पर के जो है PDF ले सकते हैं तो admission जो का है जो दोस्तों फी लेगेगा यानि 200 रुपया जो है admission फी रखा गिया है जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट का PDF दिया जाएगा जैसे history, geography, political science, home science, psychology, sociology, उर्दू, Hindi, English यानि सभी सब्जेक्ट आपके जो भी सब्जेक्ट है तो सारा सब्जेक्ट का PDF मिल जाएगा बस आपको जो है इस नंबर को save करके वाटसब करने आए और दोस्तों आप जो है क्या करना है आपको तो फोन करके ले सकते हैं दोस्तों चैनल को subscribe करके बेल आगर को press करके रखे क्योंकि इसी तरह के हम लोग part 2 को लेकर आएंगे और आप लोग comment करके बताएगा कि पार्ट टू कितना जल्दी आना चाहिए दोस्तों आज क्या वीडियो इतना है तब तक के लिए जैहिंजवड मिलते एगले वीडियो पर है